आज बिल्ला निश्कार अरजीम, बिस्मिल्ला इर्मार रहीम तम आप देखने और सुनने वालों को खुशामदीद कोरल राय एक्सिक्स ट्रिटोरियल नंबर 8 lesson number 8 में खुशामदीद कहते हैं आपको आज के हमारे content हैं discuss about effect menu and discuss about bitmap menu उसके बाद हम एक simple design करेंगे आज मैंने वैसे design बनाया हो था, flyer design करेंगे कोई भी health के हवाले से flyer design करेंगे तो आज हम अपना ये course start करते हैं तो जैसा के last class में हमने रहें तक इन चीज़ों के बारे में सारी चीज़ों के बारे में detail से review किया था आज हम discuss करेंगे effect menu पे, तो effect menu पे काम शुरू करने से पहले मैं यहां पे कुछ चीज़ें एक दो draw कर लेता हूं ताके जो बाद में हमें भी जरूरत पड़े अच्छा सबसे पहले effect menu में होता है adjust, adjust command use होती है image के लिए तो यहां पे मैंने already एक image रखी हुई है इसके ओपर हम experiment करके check करते है effect में adjust इसमें contrast enhancement contrast आप set कर सकते हैं यहां से review भी साथ इसका आप check कर सकते हैं कि आपने जो contrast इस पे apply किया है वो कैसे आपको review में दिखा देगा यह हो गया contrast उसके बाद हमारे पास होता है local equalization तो यह आप देख सकते हैं इस पे यह effect कर रहा है ऐसे ही height में अगर आपने इस पे करना है तो यहां से यह basically lock है दोनों side से auto कर रहा है तो यहां से इसका unlock कर लेंगे और कोई एक side को हम change कर लेंगे जहां पे हमें जिस तरह की वो effect हमें चाहिए होगा हम उस पे apply कर लेंगे उसके बाद हमारे पास इसमें target balance tone आती है वो भी आप use कर सकते हैं लेकिन उसके लिए हम जो ज़्यादा तर use करते हैं हम इसमें हमारे ज्यादा काम की ज़ीजी होती है वो होती है brightness वगर भी आप कर सकते हैं यहां से tone कर जो हमारे पास option आता है हम ज़्यादा तर इसमें tone कर यूज करते हैं brightness को adjust करने के लिए manually जैसे photoshop में आप इसको अपनी मर्जी से set कर सकते हैं जहां पर आपको वो आपकी मत्रूबा आ जाए set हो जाए उसके बाद होता है color balance color balance भी आप set कर सकते हैं जो आपने यहां से set करना है shadow करना है तो shadow पर स्रिफ चेक रखेंगे बाकी आप बंद कर देंगे ऐसे ही mid tone highlights जो भी आपने set करना होता है उसको check रखते हैं और बाकी को off कर देते हैं lighting बगएरा के effect हैं जो हम इस पर apply कर सकते हैं और light lightness कितनी रखनी है वो आप यहां से लगा सकते हैं ऐसे ही channel mixture भी है channel mixture में भी आप color की adjustment कर सकते हैं और आपको यह उस तरह पर कोई भी 2-3 images आप बार-बार उस पर apply करके check करें तो आपको वो उससे सही समझ आएगी यह gamma correction के लिए हैं यहां से आप उस पर खर सकते हैं वैसे यह जो हमारी image है यह cartoon type है तो इसलिए इस पर उस तरह सही effect कुछ सही समझ नहीं आ रही है उसके बाद जो है correction transform transform में भी आप उस पर उसको set कर सकते हैं जैसे कि आप यहां पर even पर करके करते हैं यहां से मैं इसको पहले जून थोड़ा कर लेता हूं ताक कि आपको उस पर समझने में आसानी हो यहां से देखें और उस पर अप्लाई करना है तो यह आप बैसिकली जो camera effect बास camera होते हैं जिनका वो effect जो है वो सही नहीं उस पर अप्लाई करता तो यहां से आप manually उसको set कर सकते हैं invert तो invert हो जाएगा उसके बाद यह देखें posterize कर इसमें थोड़ी सी इसको अगर मैं reset करता हूं तो आप देखें बाद level है इसमें level को आप जितना ज्यादा करना चाहें तो यह चीज़ें यह आप इनको manually मुख्लिफ images पर apply करेंगे तो आपको उसकी समझाएगी dust and scratches remove करना है तो यहां से कितनी ज्यादा उसके हैं तो आप manually उसको यहां से set कर सकते हैं और apply करके देख सकते हैं अब क्यूंकि यह पिक्चर इसकी एक तो resolution भी नहीं है तो इस वजह से इस पर वो इतना अच्छा effect नहीं दे रहा उसके बाद यह तो बाकी जो artistic media, blend, contour, envelope यह चीज़ें आपने यहां से हमने आपको सिखा दी थी उसके बाद आता है power clip power clip Basically आपकिसी एक चीज़ को दुसी चीज़क के अंदर फिट करने के लिए जो coral का वाइल है उसके इंदर अब यह मिज्या है तो इसके अंदर कोई भी हम power clip कर सकते हैं इसके अंदर नहीं power clip कर सकते हम इसको power clip करेंगे तो यह इसको सिर्फ coral की shape में जो coral की shape बनी हो उसमें उसमें उपरेंगे इसके अंदर power clip होगी यह मैंने आपको पहले बिपताया था इसको जहां पर आपने रखना है size वगयरा जो भी चैज़ करना इसके बाद यहां तो right click करके finish editing level यहां से okay कर देंगे तो आपका वो complete हो जाएगा इसके बाद यहां पर extract करेंगे तो बाइर आ जाएगी जो आपने की हुई है edit जो भी मैंने आपको बताया था edit अंदर जहांके उसके बाद हमारे पास log container power clip power clip जो है वो अंदर जो चीज है वो वहीं पर है जब बाइर वाला container उठाते हैं तो अंदर वाली चीज लागए लिए उसके बाद counter center यह उसके center में आ गया है यह basically alignment के लिए है तो उसकी setting आप by default चेक कर सकते है manually उसके बाद हमारे पास इस menu में जो option है वो हमारे काम के लिए text पे मैं कोई effect लगा देता हूं हम क्या करते हैं यहां से copy effect copy effect कहां से करेंगे जैसे मैंने आपको बताया था copy property from वैसे ही हम यह भी use कर सकते हैं जैसे देखें इस पे effect आदा और लगा है आदा और नजर आ रहा है तो यहां पे भी उसने outline भी effect के तोर पे उसने copy कर लिए वहां से ऐसे क्लोन उसमें था क्लोन effect तो अगर इन में से कोई आपने लगाया और तो क्लोन दूसरी चीज़ पर करना चाहरें तो वह जब इसमें एक चीज़ रहा गी थी add prospective prospective अगर हम करते हैं तो इसका यह मतलब है कि आप यहां इसके ऊपर prospective add effect लगाना चाहरें तो आप इस पे prospective add अपनी मर्जी से जिस तरह 3D shape बिनाने के लिए हम use करते हैं तो आप यहां से use कर लेंगे for example मैं एक box draw करना चाहता हूं मैं इस पे prospective add करूंगा यह इसका side flap बन जाएगा इसके बाद उपर इसके ऊपर भी prospective लगाके नोर्स को जोड़ दूँगा तो यह basically हमारी एक 3D shape 3rd dimensional dimensional shape त्यार होगी है यह आप देख सकते हैं इसमें हमारे पास थोड़ा 3D effect इसमें आ गया है बागी color adjustment आप इसमें अपनी मर्जी से इसको कर सकते हैं जितना आपको इस तरह अच्छा लगता है वो effect इसके बाद हमारे पास आजता है bitmap bitmap के लिए आपके पास bitmap image होना जरूरी है इसको यह अभी basically PSD है हमारी तो इसको अगर convert to bitmap करना चाहें या कोई भी shape जो आपने draw की हुए इसको आप bitmap में convert कर सकते हैं और इसकी resolution यहां से आप अपने मकसद के लिए जिस मकसद के लिए आप work up कर रहे हैं अगर आपने web पे लगानी है print करनी है या high definition printing है कोई बड़ा banner है तो उसके लिए आपको यहां से dpi resolution ज्यदा रखनी परती है तो let's suppose मैं 300 कर देता हूं transparent रेने देता हूं CMY के color scheme हम यूज कर दें तो हम इसको ok कर देंगे तो यह हमारी जो coral की file थी basically अब यह अपस में well हो चुकी है और यह basically एक image बान लिए है उसके बाद हम इसमें auto adjust करते हैं for example मैं यह use करता हूं इस image को और इसको auto adjust करता हूं तो यह इसके color वगएरा automatically जहां तक करीब हो सकता है वहां तक उसको adjust कर देगा उसके बाद image adjustment tab इसमें आप मुखलिफ चीजें जो है वो कर सकते हैं इसमें आप check कर सकते हैं यहां पर आप देख सकते हैं आप अगर temperature बिनाएंगे काम करेंगे tent वाकि जो भी आप इस पर effect इसमें यहां पर इसमाल करेंगे नहीं है यहां पर यह grid हमारे पास लगा हुआ है जो हमें guide कर रहे है कि आपकी image अगर सीधी है तो ठीक है नहीं तो आप अगर इसको सीधी करना चाहरे है जैसे ही वह grid पे बिलकुल यहां से straight हो जाती है तो हमें पते चल जाता है कि अब यह straight होगी है और हम इसको ok कर देते हैं तो यह उसको बिलकल सीधा कर देता है उसके बाद edit में bitmap पे करेंगे तो इसकी coral की application होती है जिस तरह photoshop है उसमें भी आप जाके इसको edit कर सकते हैं effect लगा सकते हैं बाकि जो भी setting आपने करनी है और finish करेंगे तो आप वापस coral drama में अपनी जो आपने काम किया होगा उस पे apply हो जाएगा यहाँ पे आपके पास कुछ टूल आ रहे हैं इनके मदद से आप image को edit कर सकते हैं वैसे normally हम photoshop से ही image को crop बगएरा करके यहाँ पे लाते हैं इसके बाद crop वह तो normal है यह चीज़े मास्क है उसका जैसे मैंने आपको बताया था उसमें से कोई भी color आपने remove करना हो तो यहां से set करके जो color आपने remove करना है उसको set करेंगे apply करके आप दिखेंगे कि इसमें कितना फर्क पड़ रहा है तो आपको जहां वो color जहां जहां होगा image से वो remove होना शुरू हो जाएगा उसके बाद resimple इसमें जो इसकी resolution होगी width, height बगएर मिली मीटर में करनी है इंचीज में करनी है तो यहां से आप उसको set कर सकते हैं और ok कर सकते हैं उसके बाद mood, color mood जो आप कौन सा color mood पे उसको यूज कर रहे हैं तो वो आप उसके apply करेंगे अब भी इस वक्त ये RGB color scheme में है क्योंकि ये net से हमने download की थी ये भी RGB color scheme में है तो हम क्योंके CMY के में काम करते हैं तो हम इसको CMY के कर देंगे और फिर देखेंगे कि ये हमारी color scheme CMY के हो चुकी है उसके बाद यहां से ये tool इतने हमारे काम के नहीं है ये effect के नीचे ये trace के tool है जो आपको उस दिन बताया था यहां से भी आप चीज को trace कर सकते हैं यहां पे plugins जो अगर आपने कुई add की होंगे इसमें तो यहां पे वो plugins भी आपके पास show हो जाएंगे उपर ये कुछ effects हैं जो आप अपने इस पे use कर सकते हैं bitmap image पे effect जो है वो अमेशा bitmap image पे use होता है वो आपकी coral की file पे coral जिसमें nose wear होंगे जिस तरह coral के अपनी कोई shape है उस पे यह apply नहीं होते है उसके बाद हमने क्या करना है हमने एक simple design करना था तो मैं आज आपको flare बनाने का तरीका बताता हूँ basically हम हमारा flyer का size है वो a4 है a4 size का हमने flyer बनाना है तो a4 पे select करके पहले मैं double click करता हूँ rectangle पे तो यह पूरे area को हमें उसका size measure करके देता है जो हमारा page का size है उसके बाद मैंने कुछ यहां पे custom shapes draw करके रखी हुई थी यह coral की अभी मैंने shape draw की थी ताके हमें गाम में असानी हो ज्यादा लंबा tutorial ना हो जाए उसके इलावा मैंने यहां पे एक image भी रखी हुई थी PSD मैंने बना के रख ली थी हमने flyer बनाना था तो मैंने यह चीजें पहले से रख ली थी अब हमने क्या करना है हमने flyer बनाना है तो flyer बनाने के लिए पहले size उसके बाद उसका design तो design के लिए मैं यहां से यह उठा लेता हूं इसको center bottom कर देता हूं इसको color देता हूं इसा ही कुछ चीजें मैंने यहां पर रख की हुई थी इसको right align करता हूं इसको इसके उपर ले आता हूं थोड़ासा image की हवाले से जिस तरह की हमारे पास image है हम उस तरह का उसको उस तरह adjust करेंगे ताकि हमारी image भी इसमें adjust आ जाए इसको इसके अंदर power clip कर लेता हूं इसको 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 बाद मैं इसके अंदर power clip कर लेता हूं या इस तरह भी कर सकते हैं या आप power clip करने के बजाए अगर आप चाहते हैं कि आप इसको इस एरिया के अंदर रखना चाहते हैं आप इसको यहां पर रखके यहां पर आपकी setting सही आती है इसको इसकी copy यहां से आप निकाल सकते हैं इसको right पर मैं align कर देता हूं इसके बाद इसका heading हमने लेना है heading के लिए हम यहां से कोई shape draw कर लेते हैं जो basically हमारा हाइडर होगा हाइडर पर हम यहां पर apple benefits इसकी heading counter भी आप इस पर counter लाजमी लगाएं और offset का कोई भी काम करने हैं तो इसमें आपने counter लाजमी लगाना है को थोड़ा सा adjust कर लेते हैं कोई logo है आपकी company का तो आपको logo भी इस पर लगाएंगे उसके बाद मैंने यहां पर article open करके रखा हुआ था वैसे ही for example मैं यहां से कोई article उठा कि इस पर लगाऊंगा तकि वो आपको थोड़ा सा idea हो जाएं यह उसने special paste कर दिया था अब यहां पर कोई और भी इमिज उसकते हैं, अब यह इमिज इतनी मुझे अच्छी नहीं लग रही लेकिन पर भी हम इसी को यूज कर लेते हैं अब इसके में इस पर अप्लाई करता हूँ, इसको में इसके अंदर पाउर कर लेता हूँ इसके अंदर पाउच्ट कर लेता हूँ यहां वे मैं एक्सपोक्स यूज़ कर लेता हूँ इसमें मैं इसारा टेप्स्त पेस्ट करता हूँ और इसका मोटो साइज जो मैंने अपना मर्जी का रखना होगा वो में सेट कर दूँगा और इसके बाद इसकी जो हैडिंग होगी वो हम उसके एप्लाई कर देंए फार एक्गेंपल यह हैडिंग हमने लगानी है तो यह हैडिंग हम इसपे इसके बाद कुछ यह मैंने वैसे ड्राव कियुनिती चीज़ें यह भी हम यहां पर लगा लेते हैं इसके उपर भी हम कुछ लिख लेंगे जो हम जो हमारा कॉंटेंट्स हैं पर एक्गेंपल जो हमने इस फ्लायर में चीज़ें लिखी हुई हैं वह हम इसके उपर थोड़ी सी डिटेल उसकी पर एक्गेंपल हैडिंग ही समझ लें तो अम उस पे वो इस इसाइन शेप में इसके उपर सेट कर लेंगे इसको थोड़ा अट्रेक्टिव नाने के लिए तो साइस हैं सुरी यार वो फाइल दोस्तो क्रॉप हो गी थी अब मैंने इसका प्रैट्रन फूड़ा से नो चैंज कर दिया है मुझे चीज़ें थोड़ी सी प्लिट्राव करने बढ़ेंगी अच्छा तो हम ड्रॉ करें थे आब मैं ठाबी जाएस हम मैं एूड़ी मैं एूप़ें एूड़ी प्रॉ़ी नाने मैं एूड़ी प्रॉ़ी तो हम प्रॉ़ी यारोड़ी में की शॉप चुप दोटार बिलाते हैं आप हम अपन आपप सीघए यह जो दोटार यहां से झाल ऑजाते हैं आप के में अज़िए और आप का ऑफ दोटए सेड़ का यहां से बादे हैं अब इसको हम थोड़ से कलर स्कीम हैं भी लगा लेते हैं आप अपनी मर्जी के कलर यहां पर सेट कर सकते हैं मैं तो जस्ट इसको सिंपल कर रहा हूं थोड़ा सा टेक्स्ट, टेक्स्ट बोक्स, टेक्स्ट पेस्ट करते हैं इसके अंदर कलर स्कीम आप अपनी मर्जी से सेट कर सकते हैं जो आपको कलर चाहिए होंगे वो आप यहां पर सेट कर सकते हैं मैं तो अपनी मर्जी से कोई कलर वेरा इसको दे रहा हूं हम मैं इसको थोड़ा सा अट्रेक्टिव बनाने के लिए इसकी एक कापी निकालता हूं यहां पर मैंने इस पर सेमें इसकी एक कापी निकालता हूं और इसका भी थोड़ा सा एरिया अंदर की तरफ ले जाता हूं इसको कोई और कलर देता हूं के बाद हमने headings देनी है झालता हूं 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 ज्ल meditation नात्वी अबिपल आगा क्य समय अगरा प्रचेयर, आप देडिक्राब usarे तुछल्पा क्य सक्टी belang कि यह एस सब्याब पर प्रीम है, अछाना हुआ के जय दो हैं … सेंटर में लियाता हूँ, यहां पर कोई और इमिज भी इंपोर्ट कर लेता हूँ और फे इसकी हैडिंग्स यहां पर मैं इनको सब को सहम कर लेता हूँ था कि तोड़ा अजीब ना लगे सब कर लेता हैं झाल झाल जिस कदर उस पे आप मेहनत करेंगे आपका डिजाइन इतना खुबसूरत बनेगा अपिरेशन हतें कर देता हूँ यहाँ से आप सट कर सकते हैं तेक्स के जो आपने टेक्स अभी पे लगाया है। उसके बाद हम इस पर कोई और चीज़ें एड़ कर लेते हैं थाके उसकी लुकिंग में थोड़ा सा मजीब थोड़ी खुबसूर्ती पैदा करने के लिए हम इस पर कुछ थोड़ा सा और काम कर लेते हैं आपने यहां पर नीचे उसका कोई स्लोगन लिखना है ऐसे स्लोगन लिखते हैं लेकिन चले हम इसको नीचे ले आते हैं स्लोगन को के साथ उपर रख लेते हैं अजिए नीचे कोई मजीद जो इनफरमिशन आपने देनी हो यहां पर आप दे सकते हैं यहां पर कोई तेलिफोन नंबर और जो भी आप देना चाहरे हैं ड्रेस और दे सकते हैं इसके बाद हम इसके फोड़ा सा चैंज करके और वो चेक कर लेते हैं कि उसमें थोड़ा समजीद खुबसूरती पैदा करने के लिए बैसिकली यह आपके लिए एक बैसिक थीम में बना रहा हूं आप अपनी मर्जी से कलर स्कीम लगा सकते हैं उसमें जितनी ज़्यदा चीज़ें आप आड़ करेंगे वो उतना ज़्यदा खुबसुदद बनेगा परदर मैं इंशालला डिटेल लैसन बनाओंगा उसमें एक चीज हम कोई भी एक चीज चूज कर लेंगे रहा हैं और हम वो डिजाइन करेंगे वो डिजाइन करने के लिए बैसीकली हमारे पास उसका रहा partir निकाल ने हैं ऐसके लिए हम पहले पने चीज़ें निकाल इनगे लख लेंगे झाल झाल बाग की आप इसमें जो भी चीजें मजीद अपनी मर्जी से कोई अगर चीजें अड़ करना चाहते हैं तो वह आप अड़ कर सकते हैं और इसको मजीद खुब्सूरत बना सकते हैं यह जस्ट एक आपके लिए बेसिक पैटरन मेंने डिजाइन की है ताके आपको उसका कुंसेप्ट थोड़ा क्लियर हो जाए अब हमने इसमें क्या किया है तो हमने पी एस्ट लगाई है फोंट लगाएं टेक्स बॉक्स यूज़ किया है टेक्स बॉक्स में एक चीज़ हाइलाइड में कर देता हूं अब देखें यहां पर यह टेक्स हमारा इतना खुबसूरत नहीं लग रहा तो हम क्या करते हैं टेक्स बॉक्स जो है उसको जिस्टिफिकेशन पर लगा देते हैं यह चोटी चोटी बाते हैं जो मतलब आप खुद से भी इसमें लेख सकते हैं यह F9 की होती है फुल स्क्रिव्यू के लिए आप अपना कोई भी डिजाइन फुल स्क्रिव्यू में देख सकते हैं ऐसे यह और भी चीज़ आप लगा सकते हैं For example, मैं इस पर Apple कोई देख लेता हूं अच्छी resolution में अच्छी से कोई image पड़ी हो तो मैं PNG, basically अगर net से आप उठाते हैं तो साथ आप PNG लिखेंगे तो वो जो है आपको background less image मिल जाएगी transparent background के साथ, तो वो आप जो है उसमें फिर लगा सकते हैं लगता है हमारा net भी सो गया है यह high resolution image है इसलिए यह मेरे ख्याल में time लगा रही है तो चलें अगर यह download हो जाती है तो हम इसको background में apply करके check करते हैं कि यह इस तरह में खुपसूरत लगेगी सभी आप कोई भी जैसे water splash add कर सकते हैं अगर आप liquid के लिए यह हमने बनाया और किसी juice गयरा के लिए तो हम उसमें वो चीज़ भी add कर सकते हैं तो फिलाल में इसको जो हमारे पास पड़े हुए apple इसमें जो लगे हुए मैं वही इसमें जो है लगा लेता हूँ transparent करके इसको थोड़ा सा bright कर लेता हूँ और मैं इसको power clip इसके अंदर कर लेता हूँ और मैं edit power clip में जाके लड़की की image को उपर ले आता हूँ apples को नीचे रखके इन पर transparency tool से transparency apply करूँगा यह आप देख सकते हैं हमारे पास उसका थोड़ा सा effect नजर आ रहा है लेकिन हम चाहते हैं कि यह effect थोड़ा ज्यादा हो जाए तो इसको थोड़ा सा यहां से पर लेते हैं तो यह हमारे पास basically हो आ गया इस तरह आप यह background के साथ mix हो रहा है तो हम इसके background को जो है white रख लेते हैं या मतलब कोई भी जो color हम रखना चाहें color इसको जो cut करें तो इस तरह का color हम इसमें use कर लेंगे इस तरह आप नजीर इसमें और खुबसूरती भी पैदा कर सकते हैं यहां पर phone change कर सकते हैं तो इस तरह जितना उस पर आप काम करेंगे वह चीज़ा आपकी अतनी ज़्यदा खुबसूरत बन जाएगी अमीद करता हूं आपको प्लायर बनाने का लेसन प्संद आया होगा इसमें कुछ टूज हमने इस्तमाल कियें फोंट चेंज कियें शेप ड्राग कियें पावर क्लिप किया है उसके बाद color reply कियें transparency tool यूज किया है उसके बाद जो भी recent हमने सीखा था उसमें हमने जो है उसका brightness उस पर control की है image पे तो यह सारी चीज़ें आज हमने इस lesson में सीखी है उसके इलवा अगर आप समझते हैं कि यह text आपका ज्यादा safe prominent नहीं हो रहा तो इसको white outline लगा के sorry इस सारा group हुआ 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 है सिर्फ text box पे हमने लगानी है white outline इस पे white outline लगा के f12 और यहां से आप इसकी setting करना न बूलें तो यह printing में थोड़ा अच्छे shade में आ जाएगा ऐसे ही बाकी text को भी आप कर सकते हैं इसमें आप इसको shadow दे सकते हैं इसको reflection लगा सकते हैं यहां पे मैं इसको तो इसी reflection भी लगा रेता हूं ऐसे ही बाकी चीज़ों पे आप काम करेंगे तो इंशाल्ला आपका design ज्यादा खुबसूरत हो जाएगा उमीद करता हूं आज का lesson आपको प्संद आया होगा अगर मजीद इसमें कुछ चीज़ आपको समझ नहीं आती तो आप comment की सुरत में contact कर सकते हैं तब तक के लिए खुदा आफिस और हमारा चैनल सब्स्क्राइब करना ना बोगीगा अजय कि मुने इस खुदा प्रभाता वा शेख रना शीति देग अथार जन्यान trading दोटोगे और हमारा चैस्ड सब्सके लिए और हमारा खुदान